यस, सो बेटा देखिए नेक्स्ट टॉपिक क्या है हमारा। नेक्स्ट टॉपिक है यूनिट्स ऑफ मेजरिंग एंगल। ठीक है, किस तरीके से हम मेजर करते हैं एंगल को। ठीक है, तो बेटा एंगल को मेजर करने के लिए जो यूनिट्स बनाई जाती हैं, तो कौन सी यूनिट है जिससे हम एंगल को मेजर कर सकते हैं? तो द ऐसा unit of a angle is degree. ठीक है, एंगल को हम मेजर किसमें करते हैं? डिग्री में करते हैं। अब डिग्री को हम किस तरीके से लिखते हैं बेटा? तो इस तरीके से हम एक छोटा सा सर्कल बनाते हैं, डॉट नहीं लगाना है बेटा। ठीक है, कई बच्चे क्या करते हैं, डिग्री को ऐसे डॉट में लगाते हैं, ठीक है, डॉट बना देते हैं और उसको कहते हैं वो डिग्री है। तो बेटा ये डॉट जो है वो डिग्री नहीं होता। ठीक है, ये डॉट तो हम कर, किसी प्लेन सरफेस पे एक डॉट लगा दे तो वो पॉइंट भी बन सकता है। ठीक है, किसी नंबर के बीच में मैं डॉट लगा दूँ तो वो डेसिमल पॉइंट भी बन सकता है। तो आपको डॉट नहीं बनाना है, डिग्री का मतलब क्या होता है, इस तरीके का एक गोला बनाएँगे आप। ठीक है, किसी भी नंबर के ऊपर, जैसे सपोज मुझे लिखना है ट्वेंटी डिग्री, तो मैंने ट्वेंटी लिखा, ठीक है, और ट्वेंटी के ऊपर इधर के साइड मैंने क्या लगाया, इस तरीके का गोला बना दिया, तो ये क्या बन गया मेरा, ट्वेंटी डिग्री एंगल बन गया। ठीक है, समझ में आ रही है चीज़? तो डिग्री को आप इस तरीके से लिखेंगे। अब यहाँ पे देख लेते हैं कि एंगल्स के कितने कितने टाइप्स होते हैं, कौन कौन से टाइप्स के एंगल्स होते हैं। ठीक है, तो बहुत सारे टाइप्स के एंगल्स होते हैं बेटा। इसमें से हमारा जो पहला टाइप है वो है राइट एंगल। ठीक है, राइट एंगल क्या होता है? राइट एंगल में हमेशा जो एंगल बनता है वो कितने डिग्री का बनता है? तो राइट एंगल के अंदर हमेशा एंगल 90 डिग्री का बनता है, 90 डिग्री का हमेशा एंगल बनता है। 90 डिग्री का मतलब क्या होता है बेटा, अगर मैं किसी प्लेन सरफेस पे, किसी भी प्लेन पे अगर मैं एक सी, सीधी एक लाइन, ठीक है, सीधी एक रे इस तरीके से मैं एक सीधी एक रे ड्रॉ करूं, ठीक है, तो इस एक ओ पॉइंट पे यहाँ पे, यहाँ से दो रेज निकल रही है, एक रे जो मैंने यहाँ ऊपर से ला-, ऊपर से मैंने सीधी लाइन मैंने क्या किया, ड्रॉ किया, तो वो जो सीधी लाइन ड्रॉ किया उसको क्या बोलते हैं अपन, परपेंडिकुलर बोलते हैं। क्या कहते हैं, परपेंडिकुलर। ठीक है, तो ये लाइन जो है वो परपेंडिकुलर है किसके, इस वाले प्लेन लाइन के, इस वाले प्लेन सरफेस के। ठीक है, तो यहाँ जो एंगल बन रहा है ना बेटा, यहाँ एंगल बन रहा है वो बन रहा है 90 डिग्री का। तो जब भी किसी प्लेन पे कोई भी एक परपेंडिकु-, परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ होती है तो हमेशा एंगल किसका बनता है, 90 डिग्री का एंगल बनता है। अगर आपको ऐसे भी ना याद रहे तो आप इस तरीके से याद करेंगे कि जब भी हम एल बनाते हैं तो जहां भी एल बनता है वहां पे कितने डिग्री का एंगल बनता है, 90 डिग्री का एंगल बनता है। और जब एंगल 90 डिग्री का हो तो उस एंगल को हम क्या बोलेंगे, राइट एंगल बोलेंगे। समझ में आ गई चीज clear? So one, one right angle जो होगा वो कितने डिग्री का होगा, वो होगा आपके 90 डिग्री का। तो यहाँ पे एंगल कौन सा बन रहा है, एंगल बन रहा है हमारा ए ओ बी। ठीक है, एंगल कौन सा बन रहा है, एंगल बन रहा है ए ओ बी। तो ए ओ बी कितने डिग्री का है, 90 डिग्री का है। ओके, सेकेंड अगर हम बात करते हैं तो सेकेंड एंगल है हमारा एक्यूट एंगल। एक्यूट एंगल क्या होता है बेटा, तो एक्यूट एंगल क्या होता है, ज़ीरो से थोड़ा ज़्यादा होता है, ठीक है, ज़ीरो से ज़ीरो डिग्री से थोड़ा ज़्यादा होगा और 90 डिग्री से कम होगा, ठीक है। मतलब अगर हम बात करेंगे, आप अगर डी में देखोगे, ठीक है, तो डी के अंदर क्या होता है बेटा, ज़ीरो डिग्री से ज़ीरो डिग्री से थोड़ा सा ज़्यादा होगा और 90 डिग्री, ये 90 डिग्री तक नहीं पहुँच पाएगा, ये 90 से थोड़ा कम होगा, ठीक है। तो देखिए अब अगर 90 डिग्री बनाना होता तो 90 डिग्री कहाँ बनता बेटा, 90 डिग्री मेरा इधर बनता, ठीक है, इस तरीके से बनता। तो 90 डिग्री से क्या है, 90 डिग्री से क्या है, ये कम है, ठीक है, उससे लेस देन है। तो जब एंगल हमारा 90 डिग्री से कम हो, अब 90 डिग्री से कम मतलब वो 80 डिग्री भी हो सकता है, 60 डिग्री भी हो सकता है, 65 भी हो सकता है, 70 भी हो सकता है, ठीक है, बट वो 90 से आगे नहीं हो सकता, ठीक है, 90 से ज़्यादा बड़ा नहीं हो सकता, 91, 8, 91, 100 ऐसे नहीं हो सकता। समझ में आ गई चीज़? तो 90 डिग्री से कम हो और ज़ीरो से ज़्यादा हो तो ऐसे एंगल को हम क्या बोलेंगे, हम इस डिग्री वाले एंगल को हम बोलेंगे एक्यूट एंगल। समझ में आ गई चीज़? तो यहाँ पे एंगल जो बन रहा है वो एक्यूट एंगल बन रहा है। अगर हम बात करें थर्ड किस टाइप का एंगल होता है, तो थर्ड जो है वो हमारा, थर्ड हमारा है ऑब्ट्यूस एंगल, ठीक है। ऑब्ट्यूस एंगल किसको कहते हैं, तो ऑब्ट्यूस एंगल इसका जस्ट अपोजिट है एक्यूट एंगल का। एक्यूट एंगल क्या होता है, 90 से छोटा होता है। ऑब्ट्यूस एंगल क्या होता है, जीरो से बड़ा तो होता ही है, बट 90 से भी बड़ा होता है, ठीक है, मोर देन 90। 90 डिग्री कहाँ बनता, अगर मैं बात कर रही हूँ इसी डायग्राम में, अगर मैं 90 डिग्री बनाकर बताऊं आपको तो 90 डिग्री जो है वो मैं यहाँ बनाती, ठीक है, क्योंकि सीधी लाइन जा रही है तो यहाँ 90 डिग्री बनती, बट ये 90 डिग्री से क्या है, थोड़ा ज़्यादा है, 90 डिग्री से थोड़ा ज़्यादा है, ठीक है। तो जब एंगल 90 डिग्री से ज़्यादा हो तो वो किस टाइप का एंगल कहलाता है, वो कहलाता है ऑब्ट्यूस एंगल, ठीक है। तो राइट एंगल जो 90 डिग्री का, एग्जैक्ट 90 डिग्री का होता है, एक्यूट एंगल जो 90 डिग्री से छोटा होता है, 0 डिग्री से थोड़ा बड़ा होता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें ऑब्ट्यूस एंगल की, तो ऑब्ट्यूस एंगल क्या होता है, ऑब्ट्यूस एंगल जो है वो हमारा 90 डिग्री से बड़ा होता है, ठीक है, मोर देन 90 डिग्री, क्लियर। अब देखिए उसके बाद हमारा फोर्थ है स्ट्रेट एंगल, ठीक है। स्ट्रेट एंगल किसको कहते हैं, अब स्ट्रेट एंगल किसको कहते हैं, तो स्ट्रेट एंगल का मतलब होता है जब हमारा एंगल 180 डिग्री का बने। 180 डिग्री का मतलब क्या है, वो ऑब्ट्यूस एंगल वो 90 डिग्री, ठीक है, 90 डिग्री से बड़ा ऑब्ट्यूस होता है, अब उससे भी और ज्यादा बड़ा हो जाए और टोटल पूरा एकदम स्ट्रेट लाइन बन जाए, ठीक है, क्लियर। तो वहां पे कौन सा एंगल बनेगा, वहां एंगल बनेगा स्ट्रेट एंगल, ठीक है। तो स्ट्रेट एंगल मतलब जब ये कंप्लीट लाइन स्ट्रेट लाइन बन जाए, ठीक है, क्लियर। तो स्ट्रेट एंगल समझ में आया, 180 डिग्री का होगा। अब स्ट्रेट एंगल के बाद रिफ्लेक्स एंगल पढ़ेंगे। रिफ्लेक्स एंगल क्या होता है बेटा, अब देखिए स्ट्रेट लाइन क्या बना था मेरा, 180 डिग्री का बना था। अब अगर मैं स्ट्रेट लाइन से भी क्या करूँ, थोड़ा और बढ़ा दूँ, ऊपर की ओर नहीं, थोड़ा नीचे की ओर बढ़ाऊं, ठीक है, नीचे की ओर बढ़ाऊं, तो जब मेरा 180 डिग्री से भी ज्यादा एंगल में अगर बढ़ा दूँ, ठीक है, 180 डिग्री से भी ज्यादा एंगल में इंक्रीज कर दूँ, more than 180 degree, more than 180 degree, 180 degree से थोड़ा सा ज्यादा बट 360 डिग्री से कम, ठीक है। कितने आपको डिग्री का ध्यान रखना है बेटा, 180 डिग्री से ज्यादा होना चाहिए बट 360 डिग्री से कम होना चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके का जो एंगल बनेगा, जो नीचे के साइड बनेगा, ठीक है, स्ट्रेट लाइन से नीचे के साइड जो एंगल बने वो एंगल 180 डिग्री से, ऑब्वियसली बात है 180 डिग्री से बड़ा एंगल है, ठीक है, तो उस एंगल को हम क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्स एंगल बोलेंगे। क्लियर, समझ में आ गई चीज, ठीक है। अब लास्ट जो हमारा एंगल है वो क्या है हमारा, वो है कंप्लीट एंगल। अब कंप्लीट एंगल किसको कहते हैं बेटा, तो कंप्लीट एंगल का मतलब है कि वो कंप्लीट एंगल जो होता है वो रिफ्लेक्स एंगल से भी बड़ा होता है। अब रिफ्लेक्स एंगल से बड़ा होने का मतलब ये है कि वो 180 से बड़ा तो रिफ्लेक्स एंगल होता है, ठीक है। अब रिफ्लेक्स एंगल जो होता है वो 360 से छोटा होता है, पर अगर हमारा एंगल कंप्लीट 360 घूम जाए, ठीक है, मतलब अगर हम, अगर हमारा एंगल जो है वो 360 पूरा राउंड ले ले, ठीक है, कंप्लीट सर्कल बन जाए, तो वो हमारा एंगल क्या बन जाता है, वो एंगल बन जाता है कंप्लीट एंगल। तो कंप्लीट एंगल कितने डिग्री का होता है, कंप्लीट एंगल 360 डिग्री का होता है, ठीक है। तो यहाँ आप देख रहे हैं किस तरीके से एंगल के अंदर हम क्या कर रहे हैं, डिग्री की हेल्प से हम एंगल को मेजर करते हैं, ठीक है। और जैसे जैसे हमारी डिग्री बढ़ रही है, हमारे जो एंगल्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एंगल्स हमें देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। 90 डिग्री था तो हमारा राइट एंगल था, 90 से हमने थोड़ा सा कम कर दिया तो हमें एक्यूट एंगल मिल गया, ठीक है। 90 से थोड़ा सा कम मतलब 90 से कम कोई भी वैल्यू हो सकती है, ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे केवल 60 हो, 65 भी हो सकती है, 70 भी हो सकती है, 90 से कम होनी चाहिए, ठीक है, और जीरो से ज़्यादा होनी चाहिए। अब ये नहीं है कि ज़ीरो होनी चाहिए, ठीक है, ज़ीरो से ज़्यादा मतलब 10 है, 15 है, ये सारे एंगल्स किस में आ जाएंगे, एक्यूट एंगल में आ जाएंगे, ठीक है। अगर मैंने 90 से, अब मैंने क्या कर दिया, बढ़ाना चालू कर दिया, ठीक है, 90 से मैंने इंक्रीज करना चालू किया, तो 90 से जब मैंने थोड़ा सा बढ़ाया, ठीक है, तो 90 से मैंने बढ़ाया बट 180 से कम रखा, ठीक है, तो मेरा कहला गया ऑब्ट्यूज एंगल, ठीक है। और अगर मैंने ऑब्ट्यूज एंगल को और थोड़ा बढ़ाया, ठीक है, उसको और थोड़ा झुकाया, तो वो 180 डिग्री पे आ गया, और जब 180 डिग्री पे आ गया तो हमने उसको क्या बोलते हैं, स्ट्रेट एंगल कह दिया। अब मैंने 180 डिग्री को भी थोड़ा सा और बढ़ाया, ठीक है, जब उसको मैंने और आगे बढ़ाया तो क्या हो गया, 180 से इंक्रीज हो गया, बट 360 से कम रहा वो, ठीक है। तो जब मैं 360, 360 डिग्री से मैं कम रखूं और 180 से ज़्यादा बढ़ा दूं, इंक्रीज कर दूं, तो वहाँ पे जो एंगल बनेगा मेरा वो एंगल बनेगा रिफ्लेक्स एंगल, ठीक है। और अगर मैं कंप्लीट पूरी तरीके से मैं इस एंगल को, एंगल के इस आर्म को मैं पूरी तरीके से घुमा दूं, ठीक है, तो मेरा क्या बन जाए, मतलब ऊपर से घूमता हुआ आया, घूमता हुआ आया और पूरी तरीके से ये नीचे से भी घूम गया, ठीक है। तो यहाँ पे मेरा कंप्लीट सर्कल बन जाएगा और उसको कहेंगे हम कंप्लीट एंगल, जो कि होगा 360 डिग्री का। तो बेटा एक कंप्लीट सर्कल जो होता है वो कितने डिग्री का होता है, एक कंप्लीट सर्कल जो होता है वो कितने डिग्री का होता है, तो एक कंप्लीट सर्कल जो है वो 360 डिग्री का होता है, ठीक है, 360 डिग्री को का होता है। और उसका जो ये बीच में जो ये अगर मैं सेंटर में ऐसे जो लाइन खींचती हूँ बेटा, तो सेंटर से जो लाइन डिवाइड करती है वो मेरी डायामीटर कहलाती है, और वो डायामीटर कितने डिग्री का होता है, तो मतलब डायामीटर के ऊपर 180 डिग्री का और नीचे 180 डिग्री, ठीक है। तो वही 180 डिग्री प्लस 180 डिग्री कितने हो गए, तो 360 डिग्री हो गए, ठीक है। और 360 डिग्री में ये मेरा पूरा सर्कल बन गया, ठीक है, समझ में आ गई चीज़। तो हमने ये क्या देख लिया, कितने कितने डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के एंगल्स होते हैं। अब हम अपने एक्सरसाइज 13B को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि 13B के अंदर जो क्वेश्चंस है वो किससे रिलेटेड है बेटा, एंगल से रिलेटेड है, ठीक है। यस, सो देखिए यहाँ पे एक्सरसाइज 13B, 13B का जो पहला क्वेश्चन है हमारा, state the type of angle. हमारे पास कुछ फिगर्स जो है वो गिवन है, ठीक है, कुछ डायग्राम्स गिवन है और कुछ फिगर्स को हमें उस फिगर्स के क्या बताना है कि उनके बीच में कौन सा किस टाइप का एंगल बन रहा है, ठीक है। इन फिगर्स में हमें ये देखकर बताना है कि किस टाइप का एंगल बन रहा है इस फिगर के अंदर, ठीक है। तो पहला फिगर देखिए, पहला फिगर हमें कैसा दिख रहा है बेटा, फर्स्ट फिगर के अंदर आप यहाँ पे देख रहे होंगे कि अगर मैं इस इनिशियल पॉइंट ओ की बात करूँ, ठीक है, तो यहाँ से अगर कोई सीधी लाइन आती, ठीक है, उस ओ पॉइंट, ओ पॉइंट पे अगर कोई सीधी रे आती तो यहाँ पे कितने डिग्री का एंगल बनता, 90 डिग्री का एंगल बनता, ठीक है ना। अगर ये इस तरीके से सीधी लाइन यहाँ से मैं ड्रॉ करूँ तो यहाँ पे एंगल कितने का बनता, 90 डिग्री का बनता। पर ये 90 डिग्री से क्या है, थोड़ा आगे है, 90 डिग्री से आगे होने का मतलब ये 90 डिग्री से बड़ा है। तो जब 90 डिग्री से बड़ा है तो यहाँ पे किस टाइप का एंगल हमें दिख रहा है, ये 90 डिग्री से जो एंगल बड़ा होता है उसको क्या बोलते हैं। तो जो हमारा फर्स्ट डायग्राम है ये किस तरीके का एंगल है, किस टाइप का एंगल है, तो ये है ऑब्ट्यूज, ठीक है, क्लियर। ऑब्ट्यूज है क्योंकि ऑब्ट्यूज ही क्या होता है, 90 से बड़ा होता है, ठीक है। सेकेंड देखिए, सेकेंड यहाँ पे क्या है, सेकेंड वाले डायग्राम में देखिए इस ओ पॉइंट के बिल्कुल सीधे हमारी एक रे आ रही है और एक रे इधर से आ रही है, ठीक है, ये एल बन रहा है, तो यहाँ पे कितने डिग्री का एंगल है, 90 डिग्री का एंगल है। तो जहाँ 90 डिग्री का एंगल बनता है उस एंगल को क्या बोलते हैं, राइट एंगल, ठीक है, राइट एंगल बोलते हैं। ये हमारा क्या था, ऑब्ट्यूज एंगल था, ठीक है। थर्ड देखिए, थर्ड डायग्राम में क्या दिख रहा है, स्ट्रेट लाइन दिख रही है, बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है और ऐसे हाफ सर्कल बन रहा है, ठीक है, सेमी सर्कल बन रहा है, मतलब यहाँ पे 180 डिग्री का एंगल बन रहा है। 180 डिग्री का एंगल जब बनता है तो हम उस एंगल को क्या बोलते हैं, straight line angle, straight angle, clear, ठीक है। अब यहाँ देखिए नेक्स्ट डायग्राम क्या है, नेक्स्ट डायग्राम, डायग्राम में हमारा 180 से क्या है, 180 से भी ज़्यादा, मोर देन 180 है, तो हम इस एंगल को क्या बोलेंगे, रिफ्लेक्स एंगल, ठीक है। इस डायग्राम में देखिए, इस डायग्राम के अंदर अगर हम बात करें इनिशियल पॉइंट ओ की, तो यहाँ से अगर हम सीधी लाइन ड्रॉ करें तो ये 90 डिग्री का यहाँ बनना चाहिए था, ठीक है, यहाँ बनना चाहिए था 90 डिग्री का इस तरीके से, तो ये 90 डिग्री से क्या है, कम है। जब 90 डिग्री से कम है, less than 90 degree and more than 0 degree, तो ये एंगल कौन सा एंगल कहलाएगा, एक्यूट, एक्यूट एंगल, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ देखिए, यहाँ क्या है हमारे पास, ये कंप्लीट सर्कल बन रहा है ना। जब कंप्लीट सर्कल बन रहा है मतलब यहाँ पे 360 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो 360 डिग्री के एंगल जहाँ बनते हैं उस एंगल को क्या बोलते हैं, उस एंगल को कंप्लीट एंगल बोलते हैं, ठीक है। तो ये मेरा कंप्लीट एंगल है, ठीक है, ये एक्यूट एंगल है, ये रिफ्लेक्स एंगल है, ये स्ट्रेट एंगल है, ये राइट एंगल है एंड ये ऑब्ट्यूज एंगल है, ठीक है। तो इस तरीके से फर्स्ट क्वेश्चन के तो हमने सारे एंगल्स देख लिए। सेकंड क्वेश्चन में भी आपको क्या करना है बेटा, सेकंड क्वेश्चन में डिग्री के फॉर्म में आपके पास गिवन है, डिग्रीज गिवन है, ठीक है। अब उस डिग्रीज को देखते हुए आपको बताना है कि वो कौन सा एंगल है, ठीक है। तो आपको डिग्रीज मैंने बता दिए अभी, राइट एंगल में कितने डिग्री का होना चाहिए, ऑब्ट्यूज में कितने डिग्री का होना चाहिए, ठीक है, और किससे ज़्यादा और किससे कम होना चाहिए, ठीक है, राइट एंगल के अंदर कितना होना चाहिए, क्लियर, एक्यूट में कितना होना चाहिए, स्ट्रेट में कितना होना चाहिए। तो सेकंड क्वेश्चन आप क्या करेंगे, खुद से करेंगे। आपके पास डिग्री गिवन है, उस डिग्री के अकॉर्डिंग आप एंगल बताएँगे कि ये डिग्री कौन से एंगल का होना चाहिए, ठीक है।
उसके बाद थर्ड क्वेश्चन देखिए, थर्ड क्वेश्चन में क्या बता रखा है, थर्ड क्वेश्चन आपका है how many degrees are there in, हमें डिग्रीज फाइंड आउट करनी है। यहाँ देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है वन राइट एंगल, तो बेटा एक राइट एंगल में कितने डिग्री होते हैं, तो वन राइट एंगल में तो सिंपल है 90 डिग्री होते हैं, ठीक है। अब अगर हमारा फोर्थ क्वेश्चन देखें तो फोर्थ क्वेश्चन में हमें डिग्री फाइंड आउट करनी है, और डिग्री कैसे कहाँ फाइंड आउट करनी है, तो फोर राइट एंगल की डिग्री फाइंड आउट करनी है। मतलब हमारे पास एक राइट एंगल नहीं है, हमारे पास चार राइट एंगल है। तो जब हमारे पास हमें ये पता है कि एक राइट एंगल की जो होती है वैल्यू वो क्या होती है, 90 डिग्री होती है, ठीक है। तो हमारे पास फोर राइट एंगल है। फोर राइट एंगल होने का मतलब क्या है, फोर राइट एंगल की अगर हमें डिग्री जाननी है तो जब एक राइट एंगल की डिग्री पता है और फोर की निकालनी है तो आप क्या करेंगे, आप सिंपली क्या कर देंगे, 90 डिग्री को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। तो हम 90 इंटू फोर करेंगे, ठीक है। तो फोर जीरो ज़ा यहाँ पे जीरो, ठीक है, एंड then nine four ज़ा यहाँ पे थर्टी सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पे कितने डिग्री का एंगल बन रहा है हमारा, अगर हम बात करें फोर राइट एंगल की तो फोर राइट एंगल में कितने डिग्री बन जाएँगे, 360 डिग्री बन जाएँगे, ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पे हमने डिग्री फाइंड आउट कर दी। अब अगर हमसे पूछा जाए कि थ्री राइट एंगल में कितने होंगे तो क्या करना है, सिंपली एक राइट एंगल की हमें वैल्यू पता है 90 डिग्री, दो पूछ ले तो टू से मल्टीप्लाई कर दें, थ्री राइट एंगल के बारे में पूछ ले तो आप थ्री से मल्टीप्लाई कर दें, ठीक है। इस तरीके से आप डिग्रीज फाइंड आउट कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें फिफ्थ क्वेश्चन की, फिफ्थ क्वेश्चन में क्या करना है, टू बाय थर्ड, ठीक है, two third of right angle. तो हमें क्या बताना है कि two third of right angle में कितने डिग्री होने, कितने डिग्री होंगे, ठीक है। कैसे सॉल्व करेंगे अब इन क्वेश्चंस को, तो इसको सॉल्व भी बड़े सिंपल से करेंगे। हमें निकालना किसका है, हमें निकालना है टू थर्ड, ठीक है। अब two third of right angle मतलब एक राइट एंगल 90 डिग्री का है और निकालने कितने का है, टू थर्ड पार्ट का निकालना है, तो two third upon ninety, two third into ninety degree. अब जब हम मल्टीप्लाई करेंगे 90 डिग्री से तो यहाँ देखिए, यहाँ अगर हम क्रॉस में देखिए तो थ्री और 90 ये दोनों क्या हो रहे हैं, ये दोनों एक दूसरे से एक सेम टेबल से कट रहे हैं, ठीक है। थ्री की टेबल में थ्री वन ज़ा थ्री एंड then three three ज़ा नाइन, एंड ज़ीरो का ठीक है। उसके बाद यहाँ पे, यहाँ हो गया आपका थर्टी डिग्री, ठीक है। अब सामने सामने क्या बच गया आपका थर्टी इधर बच गया और टू इधर बच गया, ठीक है। तो टू से थर्टी को इंटू कर देंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे टू थ्री ज़ा सिक्स एंड ज़ीरो का ज़ीरो, ठीक है। तो टू को थर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास कितने डिग्री आ जाएँगे, सिक्सटी डिग्री। तो इसका मतलब ये है कि अगर मैं राइट एंगल का टू थर्ड पार्ट निकालूं तो वो कितने डिग्री का बन जाएगा, वो हमारा बनेगा सिक्सटी डिग्री का। तो इस तरीके से हमें डिग्रीज फाइंड आउट करनी है, ठीक है। तो।